वीडियो बनाई हो अपना मोबाइल में।
सो हेलो दोस्तों, अगर आप लोग भी कुछ इस तरह का video editing करना चाहते हैं अपने मोबाइल में Alight Motion से, तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में Alight Motion ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेना है और अभी आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक करके क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है और अपने हिसाब से साइज सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अभी आपको जस्ट इस प्लस के आइकन पर क्लिक करके मीडिया में जाना है और मीडिया में से अपनी उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिसे आप एडिट करना चाहते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर एक नॉर्मल सा वीडियो ले लिया, इसमें कोई Efects वगैरह पहले से अप्लाई नहीं है। अभी जस्ट हम लोग इसमें Efects वगैरह अप्लाई करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी जो है आपको सिंपली यहाँ पर वीडियो के लेयर पर क्लिक कर देना है, Efects में जाना है और ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है और ऊपर में आपको सर्च करना है एस ए टी। तो दोस्तों जैसे ही आप एस ए टी सर्च करेंगे आपको ऊपर में सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस मिल जाएगा। ऐसे यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी इसका जो है सैचुरेशन आपको इंक्रीज कर लेना है प्लस ट्वेंटी फाइव और इसके जो है वाइब्रेंस को भी वन पॉइंट ट्वेंटी के अराउंड इस जो है इंक्रीज कर देना है। अभी आपको ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है और ऊपर में सर्च करना है चैनल। तो दोस्तों जैसे ही आप चैनल सर्च करेंगे आपको ऊपर में चैनल रैंप आर जी बी मिल जाएगा। इसे यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी मैं इसे स्टैंडर्ड सेटिंग पर कर लेता हूँ। अभी जो है आपको यहाँ पर इसे एडजस्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। तो आपको जो है सेकंड लाइन में बाई को सिलेक्ट कर देना है और थर्ड लाइन में भी आपको बाई को सिलेक्ट कर देना है। यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको जो है स्क्रीन पर टच कर देना। अभी आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक करके ये वाला शेप जो है सिलेक्ट कर देना है। ये वाला शेप जो आपको फुल स्क्रीन में कवर कर देना। अभी आपको कलर एंड फिल में जाना है और यहाँ से जो है आपको ग्रीन कलर सेलेक्ट कर देना और ऐसे एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको ब्लेंडिंग एंड अपेसिटी में जाना है। यहाँ पर कंट यहाँ पर जो है डिफरेंस में जाना है आपको और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन है। तो आपको थर्ड नंबर पर एक सबस्ट्रैक्ट मिलेगा, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको जो है Efects में जाना है, ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना और ऊपर में आपको सर्च करना है कॉपी। जस्ट अभी आप जैसे ही कॉपी सर्च करेंगे आपको ऊपर में कॉपी बैकग्राउंड मिल जाएगा। इसे यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना और यहाँ से एक बार बैक आ जाना है, ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना। ऊपर में आपको सर्च करना है जी ए यू। तो दोस्तों जैसे ही आप जी ए you search करते हैं तो आपको ऊपर में गॉसियन ब्लर मिल जाएगा। इसे यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग पर सेलेक्ट कर देना है और अभी आपको ऐड इफेक्ट पर क्लिक करके ऊपर में आपको सर्च करना है ई एक्स। तो दोस्तों जैसे ही आप ई एक्स सर्च करेंगे आपको ऊपर में एक्सपोजर गाँव मिल जाएगा। इसे यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी जो है आपको गॉसियन ब्लर को इंक्रीज करके प्लस ट्वेंटी के अराउंड में कर देना है। यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको एक्सपोजर गाँव पर क्लिक कर देना है।
अभी आपको एक्सपोजर गामा पर क्लिक कर देना है, इसे जो है माइनस फोर्टी के समथिंग कर लेना है, आपको यहाँ पर फिफ्टी कर लेना है, माइनस फिफ्टी। और इसके गामा को जो है यहाँ पर आप एट हंड्रेड के अप्रोक्स में कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर एट हंड्रेड कर लिया है। और इसके ऑफसेट को जो आप अपनी वीडियो के हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसके ऑफसेट को जो है माइनस फाइव रख लेता हूँ। यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको गॉसियन ब्लर में जाना है और यहाँ पर देख लेना है किस तरह से जो आपका वीडियो में परफॉर्मेंस रहेगा क्वालिटी का वो बेस्ट। तो यहाँ पर मैंने तीन सौ दस कर लिया। यहाँ से एक बार बैक आ जाना, आपको स्क्रीन पर टैप कर देना है। अभी आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक करके ये वाला सेव जो सेलेक्ट कर देना है स्क्रॉल वाला। अभी जो आपको जूम करके कुछ इस तरह से जो है स्क्रीन कवर कर देना है। कलर एंड फिल में जाना है, यहाँ से वाइट कलर सेलेक्ट कर देना और एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में जाना है, यहाँ पर आपको कंट्रास्ट का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको एक फर्स्ट में ओवरले मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी दोस्तों जो है वीडियो में अगर आपको कुछ ब्राइटनेस कम भी लग रही है तो आप इसको इंक्रीज भी कर सकते हैं। अभी आपको सबसे ऊपर में जो लेयर है आपको उस पर क्लिक कर देना और इस पर क्लिक कर देना है और डुप्लीकेट लेयर बना देना है एक। तो सबसे ऊपर में जो लेयर आपने डुप्लीकेट बनाई है आपको उस पर क्लिक कर देना और ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में जाना है आपको। अभी जो यहाँ पर इसका जो ब्राइटनेस है आप कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर मैंने इसको जो है सेवेंटी रखा है। अभी जो है Efects वीडियो में सिर्फ यहाँ तक अप्लाई है, इसके बाद कोई इफेक्ट अप्लाई नहीं है। तो अभी जो है सभी लेयर्स को टिक मार्क कर देना है और वीडियो के एंड में जाना है। अभी आप देखेंगे सबसे नीचे आपको लेफ्ट साइड में दो आइकन देखेंगे, तो फर्स्ट और सेकंड, तो आपको फर्स्ट पर क्लिक कर देना और वीडियो में जो है कुछ इस तरह से इफेक्ट अप्लाई हो चुका है आपकी। अभी जो है इस वीडियो को डाउनलोड करने के लिए सिंपली आप ऊपर एरो के आइकन पर क्लिक कर देना है। इससे क्या है आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना और वीडियो जो है आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। Thanks for watch this video.